दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Aadhar card को डाउनलोड कर सकते हो, यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर लैपटॉप से अपने Aadhar card का ओरिजिनल पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो। और जो भी आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करोगे उसे ओपन करने के लिए पासवर्ड चाहिए होता है, यानी कि पीडीएफ फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। उस पीडीएफ फाइल का पासवर्ड क्या होने वाला है ये भी मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। और बाकी आप अगर पीडीएफ फाइल का पासवर्ड हटाना चाहते हो, यानी कि Aadhar card के पीडीएफ फाइल में जो पासवर्ड लगा हुआ है उस पासवर्ड को हटाना चाहते हो तो वो कैसे हटाना है ये भी बता दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए क्या करना है, आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हो। स्टेप्स ऑलमोस्ट सेम होने वाला है, चाहे आप मोबाइल में करो या फिर लैपटॉप में करो। ब्राउजर ओपन करने के बाद गूगल पे जाके सर्च करना है UIDAI। आपको एग्जैक्टली यही सर्च करना है। ये वेबसाइट दिखाई देगा, इस वेबसाइट पे आ जाना है। अब यहाँ पे इस वेबसाइट को जिस भी लैंग्वेज में आप यूज़ करना चाहते हो वो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं इंग्लिश चूज़ कर लेता हूँ। इस वेबसाइट पर आने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है गेट आधार, दूसरा ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर लेना है। अब गेट आधार में आने के बाद यहाँ पे आपको तीसरा ऑप्शन दिखाई देता है डाउनलोड आधार, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इस टाइप का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप Aadhar card नंबर या फिर enrollment नंबर या फिर वर्चुअल आईडी नंबर, इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल है वो इंटर कर दोगे। यहाँ जो कैप्चा दिखाई देता है यहाँ पे टाइप कर देना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप इसको रिफ्रेश करके नया कैप्चा लोड कर सकते हो। तो अपने अकॉर्डिंग सारी चीज़ें इंटर करने के बाद सेंड ओटीपी इस पर क्लिक करना है। अब आपके Aadhar card के साथ लिंक किए हुए मोबाइल नंबर पे एसएमएस में ओटीपी आता है, वो ओटीपी यहाँ पे इंटर कर देना है। ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट करने के लिए, do you want a masked Aadhaar card, यानी कि अगर आप मास्क्ड आधार चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर लोगे। मास्क्ड आधार का मतलब ये है कि आपके Aadhar card के ऊपर बारह डिजिट का नंबर प्रिंटेड होता है, Aadhar card नंबर। अगर आप चाहते हो कि वहाँ पर केवल लास्ट के चार डिजिट प्रिंटेड हो, स्टार्टिंग के आठ डिजिट में एक्स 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 लिखा हुआ हो, तो आप इसको सेलेक्ट कर लोगे। आधार नंबर एक प्राइवेट पर्सनल नंबर होता है। अगर आप किसी को Aadhar card किसी भी पर्पज़ से दे रहे हो तो आप मास्क्ड आधार डाउनलोड करके प्रोवाइड करें। मैं यहाँ पे नॉर्मल Aadhar card download करना चाहता हूँ जिसमें कि बारह का बारह डिजिट Aadhar card का दिखाई दे, तो इसको सेलेक्ट नहीं करूँगा। ओटीपी इंटर करने के बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड इस पर क्लिक करना है। इस तरीके से Aadhar card download हो जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपके Aadhar card का पीडीएफ फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है और उसका पासवर्ड क्या होने वाला है वो एग्जाम्पल से समझाया गया है। मान लो किसी का नाम उदाहरण के लिए अनीस वाई कुमार है और उसका बर्थ ईयर 1989 है, तो उस केस में उस पीडीएफ फाइल का पासवर्ड होगा A N I S capital में 1989। तो आपको अपने नाम के अकॉर्डिंग, बर्थ ईयर के अकॉर्डिंग पासवर्ड इंटर करना है। तो अब यहाँ पे मेरा ई आधार डाउनलोड हो चुका है। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि कैसे आपको अपने पीडीएफ फाइल में से, Aadhar card की पीडीएफ फाइल में से पासवर्ड को हटाना हुआ तो उसे हटा सकते हैं। इसके लिए आप क्या करोगे, इस पीडीएफ फाइल को राइट क्लिक करके क्रोम में ओपन कर लोगे। ओपन विथ में जाओगे, क्रोम ब्राउजर को आप पीडीएफ व्यू करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो एज ए पीडीएफ व्यूअर। तो क्रोम में इसको ओपन करने के लिए इनिशियली आपको पासवर्ड इंटर कर देना है और पासवर्ड आपके नाम के अकॉर्डिंग और बर्थ ईयर के अकॉर्डिंग बना होता है। पासवर्ड इंटर करने के बाद सबमिट कर देना है। इस तरीके से आपके Aadhar card का पीडीएफ फाइल ओपन हो जाता है। अब अगर आपको इसमें से पासवर्ड को हटाना है तो इसको फिर से सेव कर लेना है, प्रिंट कर लेना है बिना पासवर्ड के ही। इसके लिए क्या करोगे, यहाँ पे आप प्रिंट के आइकन पे क्लिक करोगे, डाउनलोड पे क्लिक नहीं करना है, प्रिंट पे क्लिक करना है, या फिर कंट्रोल प्लस पी प्रेस करोगे कीबोर्ड में से, तो इस टाइप का प्रिंट होने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको पीडीएफ सेलेक्ट करके रखना है और सेव पे क्लिक करना है और जिस भी नाम से आप जहाँ पे सेव करना चाहते हो इसको सेव कर सकते हो। और इस बार जो आप सेव करोगे इस पीडीएफ फाइल में पासवर्ड नहीं होने वाला है। अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो देख सकते हो डायरेक्ट ओपन हो गया बिना पासवर्ड के ही। तो ये है पूरा प्रोसेस।